अक्सर हम सब देखते हैं कि जो हमारा आइकन यानी कि जो taskbar का नोटिफिकेशन आइकन होता है किसी कंप्यूटर में हाइड होता है और किसी कंप्यूटर में शो होता है। अब ये सब कैसे किया जाता है, आज हम सब इस वीडियो में यही जानेंगे। अब इसका प्रयोग हम सब कैसे करेंगे, आइए चलिए करते हैं। अब चलते हैं हम सबसे पहले स्टार्ट बटन पर। स्टार्ट बटन पर आने के बाद अब हमें जाना है कंट्रोल पैनल पर। कंट्रोल पैनल पर जाने के बाद अब हमें जाना है नोटिफिकेशन एरिया आइकन पर। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, नोटिफिकेशन एरिया आइकन को जब ओपन करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। ये सब तो हमारे जो नोटिफिकेशन एरिया जो आइकन्स हैं वो सारे के सारे आपके आइकन्स दिए गए हैं। अब इसमें इनके अलावा भी हमारे तीन ऑप्शंस और हैं जो कि इन्हीं ऑप्शंस का प्रयोग हमें करना है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले अपने पहले ऑप्शंस को देख लेते हैं जो टर्न सिस्टम आइकन्स ऑन और ऑफ है, यानी कि जो हमारा सिस्टम का आइकन है उसे हम ऑन ऑफ कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। तो चलिए हम करते हैं, क्या करते हैं, इसे स्टार्ट करते हैं। हम जैसे करेंगे स्टार्ट तो हमारे सामने जो हमारा सिस्टम का आइकन है वो यहाँ पर सारे दिख रहे हैं। जैसे कि अगर हमें क्या करना है, यहाँ से जो क्लॉक है उसे ऑफ करना हो, यानी जो हमारा क्लॉक का आइकन है अगर उससे हमें ऑफ करना हो तो हम क्या करेंगे, यहाँ से क्लॉक पर जाएंगे और यहाँ से उसे ऑफ कर देंगे। तो जैसे ही हम ऑफ करेंगे तो वहाँ पर जो हमारा क्लॉक होगा वो ऑफ हो जाएगा। और दोबारा से अगर हमको अपने क्लॉक को लाना हो तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे और ऑन कर देंगे तो जो हमारा क्लॉक होगा वो पुनः आ जाएगा। तो इसी तरह हमारा वॉल्यूम है, नेटवर्क है, इन सभी को अगर आपको ऑफ करना हो तो आप ऑफ कर सकते हैं। और उसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है, यानी दूसरा option restore default icon behaviour. अब यहाँ पर आपके सामने देखिए कि जो हमारा taskbar का आइकन है जिसमें हमारा कुछ नहीं दिख रहा है। अब जैसे कि हम यहाँ पर रिस्टोर डिफ़ॉल्ट आइकन करेंगे तो जो हमारा यानी कि पहले से गायब हुआ होगा या ऑफ किया गया होगा वो सारे यहाँ पर शो होने लगे। जैसे हम यहाँ पर कर लेते हैं। अब जैसे हम करेंगे तो हमारे सामने जो नेटवर्क है, फिर उसके बाद आपका सॉफ्ट है पीसी, फिर वॉल्यूम है, ये सब शो होने लगे हैं। तो यानी रिस्टोर आपका कर देगा ये। अब उसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है कि always show all icons and notification on the taskbar. अब यह ये क्या करता है, जो हमारा टास्क जो taskbar का आइकन है अब उसे अगर हाइड करना हो या शो करना हो, इन सभी ऑप्शंस का प्रयोग है इसमें। अब क्या करते हैं, अगर हमको क्या करना है वहाँ से शो कराना हो तो हम इसे चेक कर देंगे तो जो हमारा आइकन होगा, जो नोटिफिकेशन एरिया का आइकन होगा, वो सारे के सारे यहाँ पर शो होने लगेंगे। अब अगर हम यहीं पर उसे अनचेक कर देंगे तो जो हमारा नोटिफिकेशन एरिया का आइकन होगा वो हाइड हो जाएगा।
हाइड हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे वो हमारे सारे के सारे हाइड हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर हमारे जो तीन ऑप्शन है वो शो हो रहे हैं। अब इनको हाइड कैसे करेंगे आइए जानते हैं। तो हम चलते हैं फिर से वो आप नोटिफिकेशन एरिया आइकन पर, इसे ओपन कर लेते हैं। अब ओपन करने के बाद हमारे सामने देखें यहाँ पर जो वॉल्यूम है, एक्शन सेंटर है और नेटवर्क है। अब इसको क्या करना है, बस हमको जाना एक एक को क्या करना है, जो थर्ड वाला ऑप्शन है ओनली शो नोटिफिकेशन एरिया, इसको हमको क्या करना है, यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो इसी तरह हम तीसरे सभी पर सेलेक्ट कर लेंगे तो जो हमारा होगा वो हाइड हो जाएगा। जैसे कि हमने वॉल्यूम कर लिया तो वॉल्यूम गायब हो गया। अगर हमको नेटवर्क का लेना है तो हम अगर नेटवर्क को हटाना हो या गायब करना हो तो हम ओनली शो नोटिफिकेशन को ले लेंगे, तो जो हमारा नेटवर्क का होगा वो भी हाइड हो जाएगा। और फिर उसके बाद अगर हमको एक्शन सेंटर को हाइड करना हो तो यहाँ से हम सेंटर जो हमारा एक्शन है उसको भी हम हाइड कर देंगे। तो यहाँ से हमारा जो होगा, अगर जो चीज़ हमारा हाइड नहीं हो रहा है, जो हाइड नहीं हो रहा है, उसे क्या करेंगे हम इन ऑप्शन से बिहेवियर के द्वारा ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब ऑन ऑफ करने के बाद यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे ओके कर देंगे। अब जैसे ओके करेंगे जो हमारा सेटिंग्स है वो सारे के सारे हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है? अगर अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।